हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं साधना पांडे Margdarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, घर के मेन डोर पर सुबह जगते हैं और जगने के बाद हम पानी छिड़कते हैं। क्या यही नियम सही है या फिर कोई और नियम करना चाहिए? जैसे होता क्या है कि कभी-कभी गृहिणियाँ लेट जगती हैं और उनसे पहले जगकर परिवार वाले कोई सदस्य बाहर चले जाते हैं, कोई टहलने जाता है, कोई कहीं चला जाता है और उसके बाद जो जो गृहिणी होती हैं वो उठकर अपना काम करती हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो ये जानिए कि जो घर के मेन डोर पे आप दीपक सॉरी ये जो जल छिड़कते हैं, वो जल छिड़कने का लाभ आपको कब होता है? तो पहली चीज़ तो ये है कि जब आप ब्रह्म मुहूर्त में जगते हैं। अब ये नहीं कि आठ बजे आप जगते हैं और करते हैं। अब जैसे किसी भी कंडीशन में आप मुझसे पूछते हैं कि मैं आठ बजे करती हूँ, तो मैं ये हमेशा कहती हूँ कि कुछ करना ही नहीं है तो उससे अच्छा कुछ कर लिया जाए, तो ये तो ज़्यादा बेहतर होगा। लेकिन टाइम वही है ब्रह्म मुहूर्त का। अगर आप ब्रह्म मुहूर्त में उठते हैं और ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके सुबह सवेरे जल छिड़कते हैं तो ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। अब बात बारी आती है कि जल कैसे छिड़का जाए जो पावरफुल हो। देखिए, जल छिड़कने का सबसे पावरफुल तरीका यह है कि आप सुबह रात को ही जब सोने जाएं तो साफ़ सुथरा एक तांबे का लोटा ले लें। तांबे का लोटा ले लीजिए और अपने घर के मटके से या फिर आरओ से एक लोटा बढ़िया पानी भर के रखिए और उसको ढक दीजिए किसी बर्तन से। पूरी रात ढका रहने दीजिए और ढके रहने दीजिए, पूरी रात के लिए ढके रहने दीजिए, उसको छूइए नहीं आप। और ये ढकना किधर है तो जहाँ आपके पानी का स्थान हो वहाँ ढक सकते हैं या फिर घर में उत्तर की तरफ, तो साफ जगह हो, ये नहीं कि खाना खा करके बर्तन वगैरह फेंका हुआ है। आप थोड़ा सा साफ कर लें और साफ करके वो पानी वहाँ रख दें। सुबह जल्दी जगिए। अब देखिए, ये काम जब घर की गृहिणी करती हैं तो बड़ा उत्तम इसका फल मिलता है। तो घर में जो भी बड़ी महिला हो, बड़ी महिला का मतलब देखिए आजकल तो एकल परिवार होने लगा है, सभी अपने अपने लिए बड़े हैं। तो जो भी घर में बड़ी महिला हो वो सुबह जल्दी जगें, सबसे पहले जगें, यानी कि इतना पहले जगें कि आप ही घर का मेन गेट जो है वो आप ही खोलें। तो सुबह उठते ही आपको सबसे पहला बेड से उठने के बाद भगवान को प्रणाम करिए, हाथ देखिए, भगवान को प्रणाम करिए और उसके बाद अपना हाथ रगड़िए, अपने माथे पे, चेहरे पे लगाइए और उसके बाद आपके हाथ में होना चाहिए आपके मेन गेट की चाबी। तो आप जाइए, दरवाज़ा खोलिए, दरवाज़ा खोलिए, दहलीज को प्रणाम करिए। दरवाज़ा खोलकर दहलीज को प्रणाम करिए। प्रणाम करके अपना बाहर का जो सुंदर हवा होती है, अगर आपका मन हो, मैं ऐसा करती हूँ तो आपको भी बता रही हूँ, क्योंकि उस टाइम चाहे जाड़ा हो या गर्मी हो, बाहर की जो हवा होती है वो अजब भी शुद्ध होती है। तो थोड़ी देर दो मिनट तीन मिनट वहाँ खड़े रहिए, नींद भी आपकी खुल जाएगी। उसके बाद आप अंदर आइए और जो पानी आप भर के रखी हैं वो पानी आप उठाइए, उस पानी को ले जाइए। अगर कोई दिक्कत है तो थोड़ा हल्दी डाल लीजिए, थोड़ा गुलाब जल डाल लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है तो ले जाइए। भरा हुआ बड़ा सा बर्तन होना चाहिए और ले जाइए, पूरा बाहर दरवाजे पे छिड़क दीजिए। अब कुछ लोगों का प्रश्न होता है कि हम झाड़ू लगा करके पानी छिड़के या पानी छिड़क करके और तब झाड़ू लगाएं। देखिए, ये अपनी अपनी इच्छा पर निर्भर, दोनों ही तरीक़ों से चीज़ें अच्छी होती हैं। आप झाड़ू लगा करके भी छिड़क सकती हैं और आप उठते उठते, वैसे उठते उठते छिड़कना ज़्यादा बेहतर होता है। उसके बाद आप क्या करें कि आप इस पानी को छिड़क दें। छिड़कने के बाद आप अपने जो भी दैनिक कार्य होते हैं उस कार्य में आप लग जाइए। तो बहुत ही अच्छा होता है दरवाजे पे पानी छिड़कना। तो पांच बातों बातें मैं बताने वाली हूँ, उन बातों को नोट करते रहिएगा। तो कैसा पानी छिड़कना आपके लिए उत्तम होता है। उसके बाद आप क्या करेंगे कि जो घर के बाहर जाने वाले सदस्य हैं वो आपके पानी छिड़कने के बाद अगर घर से बाहर जाते हैं तो उनकी तरक्की, उनकी उन्नति निश्चित होती है। और जैसे कोई घर के से चला गया उसके बाद आप पानी छिड़कते हैं तो वो उत्तम नहीं होता है। पानी छिड़कने का यही जो फल होता है वो होता है कि आप उठते उठते ही इस काम को करें और परिवार में सभी सदस्य सोए हों तो ये काम हो तो सबसे बेहतर होता है। जैसा कि मैंने बताया है कि अलग-अलग परेशानियों के लिए अलग-अलग चीज़ें जल में डाल करके और इस जल को छिड़का जाता है। अब एक चीज़ और बता देती हूँ कि अगर किसी कारण से आप बहुत परेशान हैं, आपके घर में कोई तरक्की नहीं है, सारी उन्नति सारी तरक्की बाधित हो गई है, तो आप क्या करेंगे? तो आप एक विशेष काम करिए, आप सुबह उठते उठते अपने मेन गेट पे, जो दरवाजे पे आप खड़े होते हैं, जैसे मैंने बताया कि आप अपना अपने घर का ताला खोलिए और जिधर भी आपका गेट हो आप उत्तर की तरफ मुंह करके खड़े हो जाइए। उत्तर की तरफ मुंह करके खड़े होइए मेन गेट पे और वहाँ खड़े होकर के आप उत्तर की तरफ हाथ उठा करके और बोलिए कि माँ लक्ष्मी आइए, माँ लक्ष्मी आइए, माँ लक्ष्मी आइए। और ये ब्रह्म मुहूर्त में आपको करना है, ये ब्रह्म मुहूर्त में आपको करना है और उसके बाद तुरंत बाद जल छिड़कना है आपको। आप देखेंगे कि 40 दिनों में इसका प्रभाव बहुत चमत्कारी ढंग से आपको मिलने लगेगा। 40 दिन में देखेंगे कि आपके घर से कर्ज, आपके घर से गरीबी, आपके घर से परेशानी धीरे-धीरे दूर होने लगेगी। लेकिन एक चीज़ का बहुत बड़ा ध्यान रखिए कि मेहनत प्रयास बहुत करना पड़ेगा आपको। ऐसा नहीं है कि कोई काम बिना मेहनत के होगा। और ये उपाय करते करते साथ में श्री सूक्तम का पाठ आपको दोनों समय करना है, शाम को और सुबह दोनों समय श्री सूक्तम का पाठ करना है। और वीडियो आपको कैसी लग रही है वो बताइएगा ज़रूर, अच्छी लगे तो लाइक करिएगा और बिल्कुल भी लाइक करने में किसी तरह की कोताही मत बरतिएगा, बिल्कुल लाइक कर, लाइक करिएगा। और आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो ये नोटिफिकेशन आपको समय पे नहीं मिल पाएगा, इसलिए सब्सक्राइब भी करके जाइएगा। अब बात कर लेते हैं कि अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा नकारात्मक ऊर्जा है तो आप क्या करेंगे। तो आप जो रात को जल रखेंगे उस जल में थोड़ी सी फिटकरी डाल दें और इस फिटकरी वाले जल को अपने घर में सुबह छिड़कें। और हो सकता है तो आप इस जल के साथ थोड़ा सा अगर संभव हो तो गोमूत्र मिलाकर छिड़कें। इससे क्या होता है, कई कई परिवार ऐसे होते हैं जिसमें बेमतलब की शरीर पे या फिर चेहरे पे अलग अलग तरह के दाग होने लगते हैं, अलग अलग तरह की दिक्कतें होती हैं, जो पारिवारिक दिक्कत बहुत पुरानी दिक्कत है, इस तरह की दिक्कत है, तो आप घर के मेन डोर पे आप सुबह सवेरे जगने के बाद झाड़ू लगाकर सफाई करने के बाद अपने घर से लेकर के मेन डोर तक एक धुआं घुमा दीजिए। कौन सा? तो तेजपत्ता, लौंग और कपूर तीनों को जला करके आप अपने घर में घुमाइए और मेन डोर पे ले जाके इसको रख दीजिए। इससे देखेंगे कि कोई बड़ा अगर समस्या आपको आ गई होगी, जैसे कि कोई चर्म रोग होने लगा होगा, जैसे कि घर में लगातार लड़ाई झगड़े होने लगे हैं, घर में किसी मतलब बेटी बेटे का विवाह नहीं हो रहा है, यहाँ तक कि एक सत्यनारायण की कथा नहीं हो पा रही है, इस तरह की दिक्कतें अगर लगातार बनी हुई हैं तो आप क्या करेंगे? आपके लिए बहुत उत्तम है ये लौंग, कपूर और तेजपत्ता। इससे देखिए ये चीज़ें ना आपको एक दिन में कोई असर नहीं करेगा, ये धीरे धीरे असर करती है और धीरे धीरे जब असर करती है ना तो इनका असर बहुत तेज होता है और ये धीरे धीरे अपने आप में इतना ज़्यादा पावरफुल ऑरा बना लेती हैं कि ये आपके घर से सभी नकारात्मक चीज़ों को दूर करने लगती हैं। तो ये कुछ भी छोटी छोटा नहीं है, बस इनको करने के लिए हमारे मन में पूरा बुद्धि और जो चीज़ें होती हैं वो बनी रहना चाहिए। और जैसे कर्ज दूर करने के लिए मैंने 40 दिनों में प्रभाव तो बताया है, लेकिन साथ में श्री सूक्तम का पाठ आपको ज़रूर करना है, क्योंकि हर चीज़ परिश्रम से होती है। अपने काम में परिश्रम करिए, अपने पूजा पाठ में परिश्रम करिए, तभी जाकर ये उपाय आपको फलदायी होगा। तो निश्चित तौर पे आप अपने काम में, अपने पूजा पाठ, हर चीज़ में मेहनत करिए और ये जो जल छिड़कने वाला उपाय मैंने बताया वो सारा उपाय आपको निश्चित रूप से फलदायी हो। बस भोलेनाथ से यही प्रार्थना करती हूँ ताकि कमेंट बॉक्स आपके नाम से भरा हो। चलिए मैं मिलती हूँ आपसे अब अन्य वीडियो में। धन्यवाद। हर हर महादेव।